गाइस, जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था कि Dharavi के लोग केंद्र सरकार और गौतम अडानी दोनों से नाराज हैं। सिर्फ 2 किलोमीटर के एरिया में 12 लाख लोग रहते हैं। इतनी सकरी सकरी गलियां की जिनमें 2 लोग बिना टकराए गुजर नहीं सकते। मिट्टी के कच्चे कच्चे घर जो अक्सर बारिश में टपका करते हैं। हम बात कर रहे हैं मुंबई के हर्ट और एशिया के सबसे बड़े स्लम Dharavi की, क्योंकि अगले 7 सालों के बाद Dharavi के अंदर झोपड़पट्टियां नहीं बल्कि बड़े बड़ी बिल्डिंग्स होंगी। और Dharavi को बदलने का जिम्मा उठाया है दुनिया के तीसरे सबसे अमीर आदमी गौतम अडानी। मैं बात कर रहा हूँ Dharavi रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट के बारे में, क्योंकि सिर्फ 2 किलोमीटर के एरिया के लिए गौतम अडानी 25,000 करोड़ रुपए खर्च करेंगे। आमतौर पे इतनी ह्यूमंगस डेवलपमेंट के लिए Dharavi के लोगों को तो खुश होना चाहिए, लेकिन Dharavi के लोग फिर भी उदास हैं और केंद्र सरकार से नाराज। गाइस, अब इमेजिन करो कि मुंबई के Dharavi में आपका भी कुछ जमीन है और आपके उस जमीन के डेवलपमेंट का निर्णय सरकार ले लेती है बिना आपसे पूछे हुए, तो आप सोचो कि उस समय आपके ऊपर क्या बीतेगी, क्योंकि जमीन भी आपका है, जमीन में रहने वाले लोग भी आपका है, जमीन पर रहने वाला घर भी आपका है, और सरकार ने आपकी जमीन के बारे में बिना आपसे पूछे कोई भी डिसीजन ले लिया। और गाइस, सेम यही घटना मुंबई के Dharavi में रहने वाले लोगों के साथ हुई है, क्योंकि Dharavi के लोग सचमुच के नहीं चाहते थे कि सरकार उनके घरों को तोड़े, उनके घरों पे कोई बड़ा बड़ा बिल्डिंग बने। तो देखो, ऐसा नहीं था कि Dharavi के लोग नहीं चाहते थे कि Dharavi का विकास ही ना हो। Dharavi के लोग चाहते थे कि सरकार के कुछ प्रतिनिधि उनसे आए, उनसे मिले, उनसे बैठकर बातें करें, उनके जो मूलभूत समस्याएं हैं कम से कम बैठकर उनके मूलभूत समस्याओं पर तो एटलीस्ट बात करें। सोचने लायक बात तो यह है कि अगर किसी व्यक्ति का घर बनता है या फिर सरकार उन्हें घर देती है रहने के लिए, तो वह लोग अक्सर खुश रहते हैं। लेकिन यहाँ Dharavi के केस में तो लोग खुश होने के बजाय और उदास रह रहे हैं। आखिर ऐसा क्यों? तो देखो, Dharavi के लोगों की उदासी के कई कारण हैं। उनमें से पहला कारण है, पहले सरकार ने वादा किया था कि वह Dharavi के लोगों को 400 स्क्वायर फीट का एक फ्लैट देंगे, लेकिन अब सरकार अपने बात से मुकर कर सिर्फ 300 स्क्वायर फीट की फ्लैट देने को ही कह रही है। दूसरा कारण, जो भी लोग Dharavi में 2000 के बाद आकर बसे हैं उन्हें कोई भी फ्लैट नहीं दिया जाएगा। तीसरा कारण, Dharavi में लोग ग्राउंड फ्लोर पे खुद रहते हैं, बाकी ऊपर के सारे फ्लोर्स में खुद का कारखाना, छोटा मोटा ही कारखाना लेकिन खुद का चलाते हैं, और उन्हीं छोटे मोटे कारखाने से उनके परिवार की जीविका चलती है। अब Dharavi में रहने वाले लोगों को तो फ्लैट मिल जाएगी, लेकिन उनके उन कारखानों का क्या, क्योंकि उनके परिवार का पेट वही कारखाने भरते हैं ना। महंगे महंगे फ्लैट उनके परिवार का पेट नहीं भरेंगे। खैर, अगर हम Dharavi के लोगों की प्रॉब्लम्स गिनने बैठेंगे तो Dharavi के लोगों के प्रॉब्लम्स कभी नहीं खत्म होंगे। हम बात कर रहे हैं इस प्रॉब्लम के सोल्यूशन की। तो इसका पहला सोल्यूशन है कि वहां के नेताओं को भी जनता की बातों को समझना। दूसरा, केंद्र सरकार को भी एक प्रॉपर रोड मैप बनाना चाहिए कि Dharavi को कैसे डेवलप किया जाएगा, और उस रोड मैप के बारे में Dharavi के लोगों से भी राय लेनी चाहिए। केंद्र सरकार को समझना चाहिए कि Dharavi के लोगों को भी एक रेजिडेंशियल एरिया तो चाहिए ही, साथ साथ एक इंडस्ट्रियल एरिया भी चाहिए, तभी वह लोग अपने लाइफ स्टाइल को इंप्रूव कर सकते हैं। और मुंबई के सारे कचरे को Dharavi में नहीं फेंका जाना चाहिए। हाँ, लेकिन याद रखना चाहिए कि Dharavi के अंदर भी एक रिसाइकलिंग इंडस्ट्री है जिसमें 2.5 लाख लोग काम करते हैं। सरकार को एक प्रॉपर प्लानिंग के तहत इस प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाना चाहिए, क्योंकि सरकार की एक छोटी सी गलती 2.5 लाख लोगों की जिंदगी बर्बाद कर। और सरकार को यह भी समझना चाहिए कि लोगों को घर देने से उनका काम नहीं हो जाता है, उनको घर देने के साथ साथ उन्हें एक रोजगार भी चाहिए। खैर, Dharavi के लोग तो रोजगार नहीं मांग रहे, लेकिन वह मांग रहे हैं कि हम अपने धंधे को आखिर किस एरिया में करेंगे। अगर हमारे घरों के ऊपर बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बन जाएंगी तो हम आखिर अपना छोटा मोटा बिजनेस कहां पे लेकर जाएंगे, आप ही खुद सोचो। खैर, इस प्रोजेक्ट की सारी जिम्मेदारी तो गौतम अडानी और केंद्र सरकार के ऊपर है, यह दोनों मिलकर कैसे इस प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाते हैं। सो गाइस, जो हमारी 1-2 मिनट की वीडियोस आपको दिखती है, मैं आपको बता दूं कि उन 2 से 3 मिनट की वीडियोस को बनाने के लिए हम 18 से 20 घंटे मेहनत करते हैं, तब जाके हम कहीं ऐसी वीडियोस प्रोड्यूस कर पाते। खैर हम इसके लिए आपसे कोई पैसे नहीं मांग रहे हैं, सिर्फ एक लाइक और एक सब्सक्राइब मांग रहे हैं यार।